Hello friends, welcome to Samina classes. Friends, आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं आपके fst 1 के mcqs chapter 16 से, और इस चैप्टर का नाम है आपका बदलता हुआ पर्यावरण। ठीक है, तो फ्रेंड्स इससे पहले की वीडियोस इस चैनल पर ऑलरेडी अपलोड हैं 15 चैप्टर्स तक, जहां पे हमने अपने mcqs को डिस्कस किया था। तो उन सभी वीडियोस का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो आप वहाँ से उन्हें क्लिक करके देख सकते हैं और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 1 से। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका इस चैप्टर से, पर्यावरण में एक दूषक पदार्थों के प्रवेश के कारण प्राकृतिक संतुलन में पैदा होने वाले दोष को क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका प्रदूषण। क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपका यहाँ पे, अपशिष्ट पदार्थ प्रदूषक जिनके कारण प्रदूषण होता है कितने प्रकार के होते हैं? तो आपको यहाँ पे बताना है कि प्रदूषक जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। प्रदूषक होते हैं आपके दो प्रकार के, पहले होते हैं आपके दीर्घ स्थायी प्रदूषक और दूसरे होते हैं अदीर्घ स्थायी प्रदूषक। ठीक है, तो ये दोनों नाम आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं और ऐसे ही पॉइंट्स की आपको अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करनी है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, question number 3। Question number 3 पे है आपका, अम्ल वर्षा का पीएच मान कितना है? अम्ल वर्षा का पीएच मान होता है आपका 5.6 से कम। ठीक है, तो अम्ल वर्षा का अगर आपसे पीएच मान पूछा जाए तो आप इसका उत्तर देंगे 5.6 से कम। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 है आपका अगला क्वेश्चन, और यहाँ पे पूछा गया है आपसे टाइफाइड, पीलिया, हैजा जैसी बीमारी कौन से प्रदूषण के कारण होते हैं? तो टाइफाइड, पीलिया और हैजा जैसी बीमारी जो होती हैं वो आपकी जल प्रदूषण के कारण होती हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका जल प्रदूषण। क्वेश्चन नंबर 5 है आपका अगला क्वेश्चन, और यहाँ पे आपसे पूछा गया है कौन सी गैस हीमोग्लोबिन से मिल जाती है और रक्त की ऑक्सीजन वहन क्षमता कम कर देती है? तो उस गैस का नाम आपको बताना है जो हीमोग्लोबिन के साथ मिलकर ऑक्सीजन वहन क्षमता कम कर देती है, तो उस गैस का नाम है आपका कार्बन मोनोक्साइड। ठीक है, कार्बन मोनोक्साइड जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा जहरीली गैस होती है जो हीमोग्लोबिन में अगर मिल जाए तो ऑक्सीजन वहन क्षमता को भी कम कर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 पे आपसे यहाँ पे पूछा गया है पोषक तत्वों से जल को समृद्ध बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ठीक है, पोषक तत्वों से जल को समृद्ध बनाने की प्रक्रिया को कहा जाता है आपका सुपोषण। ठीक है, तो इस वाले क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा आपका सुपोषण। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, question number 7। Question number 7 पे है आपका यहाँ पे भोपाल दुर्घटना कब हुई थी और किस गैस के फैलने से हुई थी? ठीक है, तो भोपाल दुर्घटना जो हुई थी वो आपकी 3 दिसंबर 1984 को मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस के फैलने से हुई थी। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगर आपसे यहाँ पे गैस का नाम पूछा जाए तो आप गैस का नाम भी लिख सकते हो, यहाँ पे गैस का नाम भी दिया गया है। और अगर आपसे ये पूछा जाए कि भोपाल दुर्घटना कब हुई थी तो उसका यहाँ पे डेट भी और सन भी यहाँ पे दे रखी है। ठीक है, तो आप इन वाले पॉइंट्स को अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, question number eight. Question number eight पे यहाँ पे आपसे पूछा गया है चेरनोबिल दुर्घटना कब हुई, ठीक है। तो चेरनोबिल दुर्घटना जो हुई थी वो 26 अप्रैल 1986 में हुई थी, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका 26 अप्रैल 1986 में, ठीक है। तो फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चंस आपसे एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाते हैं जिनमें आपके सन आ जाए या फिर डेट आ जाए, किसी भी दुर्घटना की आपसे डेट पूछी जा सकती है, ठीक है। तो इस तरीके के पॉइंट्स को आपको अच्छी तरीके से याद करना है, ठीक है। इन्हें आप अच्छी तरीके से नोट डाउन कर लीजिए और नोट डाउन कर कर आप इनकी रोज़ प्रैक्टिस कीजिए ताकि आपसे कोई भी एम सी क्यूज़ मिस ना हो आपके एग्ज़ाम में। और फ्रेंड्स अगर आप लोगों को इन सभी एम सी क्यूज़ का पीडीएफ चाहिए तो आप लोग मुझे कमेंट कर कर बता सकते हैं। मैं इन सभी वीडियोस का जो, इन सभी जो पीडीएफ्स का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर दूँगी, तो आप वहाँ से इन्हें डाउनलोड कर कर अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साइड में एक बेल आइकन होगा उसे प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस की नोटिफिकेशन करेक्ट टाइम पर मिलती रहें और आप अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन अच्छी तरीके से कर पाएँ, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, question number nine. Question number nine पे है आपका वायु प्रदूषण के कारण स्वास्थ्य पर पड़ने वाले तीन प्रभाव बताइए। तो वायु प्रदूषण के कारण स्वास्थ्य पर पड़ने वाले तीन प्रभाव हैं आपके, सांस के रोग हो सकते हैं, सरदर्द हो सकता है और आँख की झिल्ली पर बहुत प्रभाव पड़ सकता है, ठीक है। तो ये तीन प्रभाव है जो वायु प्रदूषण के कारण स्वास्थ्य पर पड़ते हैं, ठीक है। इनको भी आप अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number ten. Question number ten पे यहाँ पे आपसे पूछा गया है शोर की तीव्रता किससे मापी जाती है, ठीक है। शोर की जो तीव्रता नापी जाती है वो नापी जाती है आपकी डेसिबल में, ठीक है। डीबी इसका सिंबल है और डेसिबल इसका पूरा नाम है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये थे आपके ten most important questions chapter sixteen से। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अगर आई है तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ इन्हें ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि और भी स्टूडेंट की हेल्प हो पाए।